नमस्कार में मुनिशा तिवारी आप देख रहें चम्यों सार बढ़ते हैं आज की खाफ खवर कियों भारत जोडो यात्रा के दोरान कॉंग्रेस में ता राहूल गांदी ने स्वतंद्र वीर सावरकर का जूठा इतिहास बताकर उनका अपमान किया जिसके बाद बाला साहे की शिवसेना पार्टी में राहूल गांदी की इस बयान की निंदा की और राज में आंदोलन के माध्यम से राहूल गांदी के खिलाफ विरोध प्रवेशन किया बता दें कि कल्यान पुर्व में शिवसेनिकों ने एक गद्ये को राहुल गांधी की तस्वीर और चपलों का हार पहना कर मैं गथा हूँ, मुझे बोलने का दिमाग नहीं कहकर विरोध जताया है साथी राहुल गांधी की तस्वीरों पर कालिक पोतकर भी विरोध किया यह रोध प्रगर्शन बाला साहेथ की शिवसेना पाठी के कल्यान शहर प्रमुख महेश गाइपड की नित्रितों में शिवसेनिकों ने किया आए सुनते हैं क्या खुछ कहना इस विशाय को लेगर कल्यान पुर्व शहर प्रमुख महेश गाइपड का राहूल गांदी अनला सावरकर साहिबांचे बाप्तित थूड़ी सुद्धा माहिती नाई है सावरकर साहिब हे मराटी कवी लेकक होते 1928 साली साहित के सम्मेलनाचे अधिक्षे हुन गिले सोतेंतर लडाया साथी, सोतेंतर चलवली साथी जिवाचा त्याक केला, जिवनाची जिवाचा संगर्ष केला आनी काला पानी आशा सारक्या सजा भूगले त्यानी सोतेंतर साथी संगर्ष करून अपले देशाला एक नवी दिशा देनाचा कार्या केला हे सुदा माहिती या राहूल गांदी ला नाई है आक्षर राहूल गांदी जिननी आँ महराजी रोकां चा अपमान केला है महारेशा महारेशा चा अपमान केला है या महारेशा चान देशा बरत राहूल गांदी ला पहीमलों का हिनोलगात त्याचा कालं आास कि ते बुद्धी नी कमेथ गाड़वा चिब तनक अमदे रुधिया मदे आनि तनका अम अमुना आ अधमी तनका निशेत करता है या तीकानी यह नारे कला मदे जो आशा पता तीने सावर्कर साइब आसु देया वीर सावर का रासु गया कि वहां आमचे उत्तात में कोनी बना सुझे जैनी देशाची बलीदान दिले तेंसा आपमार कदा पी महारश सं करनार नाई प्रेथियार की खाथ कब इस तर खबरों जूड़े रहने के बने रहे चेमें उसके साथ